नमस्कार दोस्तों, मैं मधु सिंह राजस्थान से और मेरी छोटी सी हरी भरी छत पर आप सभी लोगों का स्वागत है। तो चलिए आ गई हूँ छत पर और मेरे शहर में कंटिन्यू बारिश हो रही है, इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है क्योंकि कोई नया सिस्टम एक्टिव हो गया है <laughs> मतलब क्लाइमेट में नया सिस्टम एक्टिव हो गया है, उसके कारण छः से सात दिन बरसात बनी रहेगी और अभी तो भारी बारिश की और चेतावनी बनी हुई है। तो मैं कहा भारी बारिश आएगी, आज सोचा था दो दिन से कंटिन्यू बारिश हो रही तो सोचा कि रुक जाएगी तब छत पर जाऊँगी, लेकिन बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है और आज तो और आया कि भारी बारिश होने की चेतावनी है तो मैंने कहा भारी बारिश है तो पहले छत पर चलते हैं और देख करके आते हैं क्योंकि दो दिन से आई नहीं थी तो देखा कि पौधों के क्या हाल चाल है। तो मैं आपको बताती हूँ कि अगर जिन्होंने मेरा पीछे वाला वीडियो देखा देखा होगा, यानी कि मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो उन्होंने पौधों की ग्रोथ देखी होगी और दो दिन बाद मैं वीडियो डाल रही हूँ। तो आप देखिए कि पौधे इतनी तेज़ी से बढ़े हैं कि मतलब लगता है ना कि जैसे कोई हम लोग नहीं सुनते हैं कि लौकी में इंजेक्शन लगा दिया जाता है, कौन सा पिंक इंजेक्शन होता है, जिबेरलिन वाला इंजेक्शन होता है, वैसे इंजेक्शन लगा देते हैं ना, तो सेम वही कंडीशन पौधों के साथ हुई है। मैं दो दिन पहले देख करके गई थी, मैंने कहा हाँ, और अभी आई हूँ तो मुझे तो फिर थोड़ी सी मचान बनाने की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं यही सोची, मैं कहा आज बारिश में भीग करके ही मचान बना देते हैं, क्योंकि थोड़ा सा और सपोर्ट लगाना पड़ेगा पौधों को और देखभाल करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर भारी बारिश होगी तो फिर छत पर आना थोड़ा मुश्किल है। और आप देखिए, आप इस काई से मतलब जो ये हरी हरी छत हो गई है, आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बारिश हो रही है, क्योंकि ज़्यादा बारिश होती है उसी के बाद ये काई लगना शुरू होती है, कंटिन्यू जब बारिश बरसने लग जाती है। और बहुत ध्यान रख कर के छत पर चलना पड़ता है, क्योंकि ज़्यादा अगर काई में चलेंगे तो फिसल गए तो फिर पौधों के साथ हमारी केयर करने वाला कोई नहीं है घर में। तो पौधों की तो हम करते हैं, लेकिन अगर हम डैमेज हो जाएँगे तो बहुत मुश्किल है, सारा सिस्टम गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए बहुत ध्यान रखना पड़ता है। और चलिए ये तो रही बातें साइड में, और देख लेते हैं पौधों का अपडेट क्या चल रहा है। तो भिंडी भी बहुत अच्छी तरीके से चल रही है, अभी तक तो बारिश से भिंडी को नुकसान हुआ नहीं है, लेकिन आज सोच रही हूँ ना कि आज ये जो लाल वाली भाजी है आज इसको हार्वेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि ज़्यादा अगर बरसात में ये रहती है ना तो इसके पत्ते में छेद होने लग जाता है, जो मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि इनके पत्तों में छेद होने लग जाता है। तो मैंने कहा कि आज इसको बना लेते हैं और इसको मैं हार्वेस्ट कर लेती हूँ। तो देखिए दो से तीन ग्रो बैग में मैंने और लगा रखी है छोटी छोटी, तो एक बार मैंने इसको हार्वेस्ट कर लिया है और दूसरी बार उसमें से ये निकलने लग गई है। तो इस तरीके से आप इसे दो से तीन बार हार्वेस्ट कर सकते हैं। तो देखिए ये करीबन इतनी मुझे मिल चुकी है, तो इसको तो मैं चने में डाल करके मिक्स करके बनाती हूँ, और घर की सब्जी है तो उसको किसी ना किसी रूप में तो मैं खा ही लेती हूँ।
और इधर जो खीरे के पौधे हैं तो इनके लिए मैंने मचान बनाई थी, लेकिन अब मेरे को मचान में है ना, लग रहा है कि ज़्यादा ऊपर निकल गई है, क्योंकि मैं दो दिन बाद आई तो देखा तो इसकी ब्रांचेज ऊपर की तरफ़ भाग रही है। अगर ऊपर की तरफ़ भागेगी और इनको पकड़ने के लिए कुछ सपोर्ट नहीं मिलेगा तो ये क्या है ना, ब्रांचेज की ग्रोथ रुक जाती है और ये फिर शौक में आ जाते हैं, क्योंकि इनको कुछ पकड़ने के लिए जब नहीं मिलता है ना तो मैं यही सोचूँ, मैं कहा आज मैं है ना इसमें पहले मचान बनाती हूँ। और ये देखिए मैंने, मेरे साथ इतनी मतलब ट्रेजिडी हुई है ना कि मैंने ग्रो बैग बुक कराए थे। ठीक है, ग्रो बैग बुक कराए, पाँच दिन इंतज़ार के बाद अंत में मैसेज आया कि आपके ग्रो बैग सप्लाई नहीं हो सकते हैं, उसके लिए सॉरी। अब पौधे बिल्कुल लगने के लिए तैयार हैं, इतने ज़्यादा तैयार हो चुके हैं कि इनमें से दो दो तीन तीन पत्ते ऊपर आ चुके हैं। अब इतना दुख हो रहा है कि कौन से ग्रो बैग को खाली करूँ, क्योंकि मैंने इनके लिए बड़े साइज़ के ग्रो बैग मंगाए हैं। अब यही समझ में नहीं आ रहा, तो मैं आज एक तुरई के पौधे को तो और शिफ्ट कर दूँगी। और इधर देखिए आज मैं आ गई हूँ ये बरबट्टी, तो इसमें भी फ्लावरिंग आ गई है। और फ्लावरिंग के साथ मैंने ध्यान नहीं किया, गौर नहीं किया, इसमें मुझे दो फली भी दिखाई दे रही है। तो आज तो मुझे इसकी भी बहुत देखभाल करनी पड़ेगी, क्योंकि इसके सपोर्ट के लिए मैं थोड़ा सा मजबूत, यानी कि जो रस्सी आती है ना, नारियल वाली रस्सी आती है, तो आप कभी भी मचान बनाएँ या पौधों को सपोर्ट लगाने के लिए आप जो नारियल वाली रस्सी आती है ना, आप उसी का इस्तेमाल करें। एक तो वो बहुत मजबूत होती है और पौधों को उस पर पकड़ने में उसको पौधों को बहुत अच्छी ग्रिप बनती है, तो आप उन रस्सियों का इस्तेमाल करें। ऐसे तो अगर आप टेरेस गार्डनिंग करते हैं होंगे तो आपको तो बहुत नॉलेज होगी, लेकिन अगर कुछ नए लोग हैं जो नए तरीके से टेरेस गार्डनिंग शुरू करते हैं या कुछ देख करके सीखते हैं, जैसे हमने भी किसी को देख करके ही शुरुआत करी है, तो एक छोटी छोटी सी चीज़ें भी बहुत सपोर्ट करती है। क्योंकि जब टेरेस गार्डनिंग में आप नए होते हैं तो थोड़ा सा कन्फ्यूज़न होता है मामला कि कैसे करें क्या करें। तो इसके लिए जो मैं ये छोटा सा वीडियो बनाती हूँ तो मैं शायद उन्हीं लोगों की मदद के लिए बनाती हूँ जो लोग टेरेस गार्डनिंग करना चाहते हैं या कुछ शुरुआत करना चाहते हैं। तो मैंने भी बहुत ज़ीरो से शुरुआत करी है। आप लोग ऐसा सोच रहे होंगे कि कितनी अच्छी तरीके से इन ये सब्जियाँ उगा लेती है। मैं भी बहुत <laughs> मैं जब किसी का वीडियो देखती थी ना तो मुझे ऐसे ही लगता था कितना अच्छा लगाते हैं ये, देखिए कितनी सब्जियाँ लगा रखी है इन्होंने, छत पर सब्जियाँ लगा रखी है। शायद मेरा वीडियो देख करके भी अब कुछ लोग ऐसा सोचते होंगे। अगर सोचते हैं तो कमेंट्स ज़रूर करें, प्लीज़ करें, और मेरे वीडियो को लाइक भी करें। लाइक करने से थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि आप मेरे वीडियो को पसंद कर रहे हैं, मैं आपसे जुड़ाव महसूस करती हूँ। तो आप इस बात को ज़रूर मतलब गौर करें इस बात पर, लाइक करने पर। तो लाइक करने में कोई पैसा नहीं लगता है और लाइक करने से हमें कुछ मिलता भी नहीं है, लेकिन एक सपोर्ट मिलता है जो बहुत बड़ा होता है। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। और देखिए अब ये मैंने जो बरबटी थी इसमें इस तरीके से इसको कवर कर दिया है, क्योंकि अब इसमें फलियां बनने लग गई हैं। तो फलियां बनने लगी तो इनकी सुरक्षा करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फलियां बहुत तेज़ी से बनती हैं फटाफट। जैसे आज मैं छोटी-छोटी फली बताई है, दो से तीन दिन बाद जब मैं वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी तो फली बड़ी हो चुकी होगी। और बहुत सारी बार तो नज़रों से चूक जाती है और बड़ी होकर के पेड़ में पक जाती है और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इस तरीके से तो कर दिया है। और थोड़े-थोड़े मैंने मचान में ये जूट की रस्सी आज बनाई है, जिसका वीडियो मैं आगे बताऊंगी। और देखिए मेरे करेले के पौधे में अभी मेल फ्लावर एक भी नहीं आया, लेकिन फीमेल बनना शुरू हो गए हैं और ये बहुत ही अच्छा बीज है करेले का, क्योंकि इसका फल देख करके ही पता चल रहा है, यानी कि करेले बड़े साइज़ के बनने लग गए हैं। तो चलिए आज का वीडियो तो ज़्यादा बड़ा नहीं है, यहीं समाप्त करती हूँ। Bye bye.